हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel V kitchen and vlogs में। दोस्तों, घर के काम ना ढेर सारे होते हैं, लेकिन अगर हम उसी काम को थोड़ा सा स्मार्टनेस के साथ करेंगे ना तो वो हो जाएंगे एकदम आसान। और घर के कामों को करना इतना मुश्किल होता है कि उसको करने में भी मेहनत लगती है और ज़्यादा टाइम भी लगती है। तो आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिसको देखने के बाद आपके घर के काम लगने लगेंगे एकदम आसान। और साथ ही साथ आज कुछ ऐसी टिप्स लाई हूँ जिसको देखने के बाद आपकी घर की ढेर सारी बचत भी हो जाएगी। तो वीडियो थोड़ा भी पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए वीडियो देखना शुरू करते हैं। दोस्तों, जब भी हम पूड़ी या पकौड़ा को तलते हैं तेल में तो इस तरीके का कलछी का use करते हैं, क्योंकि ये साइज़ में बड़ा होता है और एक साथ में ढेर सारे इसमें पूड़ी पकौड़ा निकल के बाहर आ जाते हैं। जब हम पूड़ी को या पकौड़ा को बाहर निकालते हैं तो हम किसी बर्तन के ऊपर इसको रखते हैं ताकि एक्स्ट्रा ऑयल इसका निकल जाए। निकालने के बाद हम क्या करते हैं, हैंडल को इस तरीके से पकड़े रहते हैं ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो इससे क्या होता है, हमारा टाइम भी वेस्ट होता है और तेल जो गर्म रहता है उसका भी वेस्ट होता है और गैस का भी वेस्ट होता है। तो उससे हम क्या करेंगे, उसके लिए हम एक चम्मच लेंगे या चाकू लेंगे और इस तरीके से फंसा के इसमें रख देंगे। देखिए आपके सामने है, कलछी बिल्कुल भी गिर नहीं रहा है। एक बार हम आपको ट्राई करके दिखा रहे हैं। इस तरीके से रखेंगे और बीच में चाकू या चम्मच को इस तरीके से फंसा देंगे और बाद में हम इसको फिर use कर लेंगे। तक इसका एक्स्ट्रा ऑयल इसमें निकलेगा तब तक हम कढ़ाई में दूसरा पकौड़ा डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारे टाइम का बचत भी हो जाएगा और इसे हमें पकड़ के खड़ा भी नहीं होना पड़ेगा। तो चलिए दूसरा टिप भी देख लेते हैं, वो है हरे मटर से रिलेटेड। सर्दी का दिन जा रहा है, हम सभी अपने घरों में हरे मटर को छीलकर स्टोर करते हैं। तरीका तो बहुत है, लेकिन आज मैं एक अलग तरीका बताऊंगी हरे मटर को छील कर रखने का, जिससे कि ये लंबे समय तक चलेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो हम इसको पानी में अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि ये बाहर से आए, इसमें गंदगी धूल मिट्टी है, इसको हम पानी में धो लेंगे। एक इसको अच्छे से पानी में धोने के बाद हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। उसके बाद हम चलेंगे kitchen के तरफ। दूसरा जो बर्तन लिए हैं हम, उसमें थोड़ा पानी भी है, मतलब इतना पानी कि ये मटर अच्छे से डूब जाए। उसके बाद हम चलेंगे kitchen के तरफ। जैसा कि आप देख ही रहे हैं पानी कितना गंदा हो गया है। गैस को ऑन करेंगे, उसके बाद हम मटर को उबालेंगे। एक उबाल आने तक इसको हम इसी तरीके से उबालेंगे और अगर आप चाहें तो इसमें ढक्कन भी लगा सकते हैं ताकि जल्दी उसमें उबाल आ जाए।
ये काम आप कुकर में भी कर सकते हैं, लेकिन उस टाइम आपको ध्यान ये देना होगा कि कुकर के ढक्कन में सीटी नहीं होनी चाहिए। तो देखिए इसमें एक उबाल आ गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद हम इसको ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं ठंडे पानी में। देखिए ठंडा होने के बाद मटर का कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है और एकदम सॉफ्ट हो गया है और कुछ-कुछ इसके दाने भी इसमें निकल आए हैं। मटर को उबालने के बाद ये इतना सॉफ्ट हो गया है कि हम इतना आसानी से इसको छील ले रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, बिना कोई मेहनत का एक हाथ से ही ऐसे ही हम इसको छील ले रहे हैं। अगर आपको भी मटर के दाने को स्टोर करना है तो आप इस तरीके से रखिएगा। एक तो इससे फ़ायदा रहेगा ये कि आपको इसे ज़्यादा देर तक पकाना नहीं होगा, आप इसे डायरेक्ट पुलाव में डाल सकते हैं, क्योंकि इसे तो हम आधा उबाल लिए हैं, या सब्जी में भी डाल सकते हैं इसको। अब हम क्या करेंगे, मटर को इस तरीके के डब्बे में पैक करके फ्रीजर में रख देंगे। इस तरीके से मटर को रखने से मटर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और लंबे समय तक चलेगा। I hope आपको ये टिप अच्छी लगी हो। तो चलिए अब नेक्स्ट टिप भी देख लेते हैं। कैंची तो हम सभी के घर में होती है, छोटी कैंची या बड़ी कैंची, लेकिन मैं इस तरीके की जो छोटी वाली कैंची होती है ना, मैं उसकी बात कर रही हूँ। इसको रखे रखे इसका धार इतना पुराना हो जाता है, मतलब काम नहीं करता है। तो उसको ठीक करने के लिए एक kitchen में जुगाड़ है जिसको कि हम use कर सकते हैं। जैसा कि हम आपको namak दिखा रहे हैं, namak को हम लेंगे और उसमें कैंची को इस तरीके से चलाएंगे। इससे क्या होगा, जब हम कैंची को namak में चलाएंगे तो इसका धार तेज हो जाएगा। इस तरीके से करने से आपका काम घर में हो जाएगा, आपको इस कैंची को बाहर ले जाना नहीं पड़ेगा और आपको नया कैंची खरीदने का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। है ना कमाल की आइडिया। मैं आपको अभी पेपर कट करके दिखा रही हूँ। देखिए पेपर बहुत ही आसानी से कट जा रही है, बिना कोई खर्च घर में ही कैंची का धार तेज हो गया। I hope ये टिप भी आपको पसंद आई होगी। अब अगली टिप है fork से रिलेटेड। fork तो हम अक्सर चाउमीन नूडल्स खाने में use करते हैं, लेकिन आज मैं कुछ इसका अलग use बताऊंगी। तो उसके लिए हमें करना क्या है, एक छोटा rubber band लेना है और इस fork को उल्टा करके इस तरीके से चिपका लेना है। रबड़ को हैंडल के तरफ नहीं लगाना है, हमें rubber band को ऊपर के तरफ लगाना है। इधर से हम नूडल्स को खाते हैं, ठीक वहीं पर हम इस तरीके से rubber band को टाइट करके लगा देंगे। उसके बाद हम इसका use आपको बता रहे हैं।
भी हम कम तेल में कुछ बनाते हैं, जैसे कि स्नैक्स हुआ, पकौड़ा हुआ या टिकिया हुआ, मतलब उसको तो हम कम तेल में ही बनाते हैं, तो उसको उलटने पलटने के लिए इस fork का ज़रूरत पड़ सकता है। मतलब जैसे हम चिमटा का यूज करते हैं, ठीक उसी तरीके से हम इसको पकड़ के यूज करेंगे। इस तरीके के चिमटे को हम मार्केट से महंगे दाम पर ख़रीदते हैं, लेकिन आज ये घर पर बहुत ही आसान तरीके से सस्ते में बनकर तैयार हो गया। है ना अच्छा जुगाड़, बिना कोई खर्च किए। ये आपको टिप कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बताइएगा। अब अगला टिप है इस तरीके के rubber band को लेकर। ये छोटे-छोटे rubber band जो होते हैं ना, इतने छोटे होते हैं कि एक दूसरे में चिपक जाते हैं और ये रबड़ के बने रहते हैं, इस वजह से भी एक दूसरे में चिपक जाते हैं, फिर ये कोई काम के नहीं रहते हैं। तो उसको रखने के लिए एक तरीका है, घर में आपके पास जो भी पाउडर हो उसमें थोड़ा सा पाउडर को इस तरीके से डाल दीजिए और उसके बाद अगर हम इसको रखेंगे तो ये rubber band एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। इसमें पाउडर डालने के वजह से इसमें चिकनापन आ जाएगा और ये एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। तो इस तरीके से आप भी अपने घर में अगर rubber band रखते हैं तो उसमें पाउडर डालकर ज़रूर रखिए। तो दोस्तों, ये जो छोटी-छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स होती है ना, लाइफ में कभी ना कभी काम आ ही जाती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप्स बहुत ही पसंद आई होगी। अगर आपको इन सभी टिप्स में से एक भी टिप्स अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और घंटी को ज़रूर बजाइएगा आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.